नमस्ते फ्रेंड्स, Om Shri Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपके लिए लाई हूँ बेहद टेस्टी, क्रिस्पी, चटपटा, मज़ेदार एक कप गेहूँ के आटे का नाश्ता, जिसे आप बना के तैयार कर सकते हैं सिर्फ पाँच मिनट में। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले गैस में रखेंगे कढ़ाई, इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून तेल। चम्मच में देखेंगे तो दो चम्मच तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम हाई रखेंगे। तो अब यहाँ पे एक से दो जीरा ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं कि बढ़िया से बबल्स आ रहे हैं, यानी कि तेल परफेक्ट गर्म है। तो अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। इसी के साथ ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक। लगातार स्टेर करते हुए सभी चीज़ों को हल्का सा कलर चेंज होने तक रोस्ट करेंगे। तो सभी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो गई हैं। तो अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक कप पानी। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच। गैस की फ्लेम हाई करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि पानी में जल्दी से उबाल आ जाए। तो ये लीजिए, पानी में उबाल आ गया है। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक कप गेहूं का आटा। जैसे ही आटा हम ऐड करेंगे पानी में, गैस की फ्लेम पूरी तरह से लो करेंगे, आटे को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। बिल्कुल फास्ट मिक्सिंग करना है, बिल्कुल आटे में लम्स नहीं आना चाहिए, इस बात का खास ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक बड़े साइज का आलू ग्रेट किया हुआ। आपको आलू को ग्रेट ही करना है, चंक्स नहीं होना चाहिए। आलू आपकी अच्छे से ग्रेट या मैश होना चाहिए, इस बात का आप खास ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक उबला हुआ बड़े साइज का ग्रेट किया हुआ आलू, ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे नाश्ते का टेस्ट बढ़ाने के लिए ऐड करेंगे एक चम्मच शेजवान सॉस, एक चम्मच ऐड करेंगे टमाटो केचप सॉस। अगर है तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, सॉस नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। एक तिहाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर हमने ऐड किया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, डेढ़ से दो मिनट तक लो फ्लेम में अच्छी तरह से पका लेंगे। क्योंकि हमने आलू यहाँ पे ऐड किया है ना, तो आलू में मॉइस्चर रहता है, तो हमें यहाँ पे डेढ़ से दो मिनट तक अच्छे से आटे को पकाना है ताकि आलू का मॉइस्चर पूरे अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं आटा अच्छे से पक गया है, बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, आटे को ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा सा बाउल, इसमें ऐड करेंगे आधा कप मैदा। आप चाहें तो आधा कप गेहूं का आटा ले सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुटी हुई आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे एक तिहाई छोटी चम्मच। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे एक चम्मच ब्राउन तिल। अगर आपके पास सफ़ेद तिल है, व्हाइट तिल है या ब्लैक तिल है, आप ऐड कर सकते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके मीडियम थिक घोल बना के रेडी करेंगे। जो घोल हमें यहाँ पे बनाना है, ना तो गाढ़ा बनाना है ना तो पतला बनाना है।
तो ये लीजिए, यहाँ पे हमने घोल को बना के रेडी कर लिया है। आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि बिल्कुल इसी तरह की होनी चाहिए। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे तीन से चार टेबल स्पून बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। इससे क्या होगा कि नाश्ता का जो टेस्ट है खाने में अच्छा लगता है और नाश्ता कलर में भी अच्छा लगेगा। ढक के रखेंगे साइड में। अब यहाँ पे हमने आटे को ट्रांसफ़र कर लिया है बड़े से बर्तन में। देखिए आटा डालते ही कैसे भाग रहा था ना, लेकिन हमें नाश्ता बनाना तो हमने पकड़ लिया। अच्छे से आटे को फैला देंगे ताकि पूरी तरह से ठंडा हो जाए। आप चाहें तो फैन के नीचे भी रख सकते हैं, अगर जल्दी है तो। आटे को तो हल्का सा हाथों में तेल लगा लेंगे और चिकना कर लेंगे। तो आटे को यहाँ पे हमने अच्छे से चिकना कर लिया है। अब यहाँ पे आटे को हम दो भाग में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे हम बड़ी बड़ी सी लोई बनाएंगे ना, इसलिए। अब यहाँ पे अच्छे से चिकनी लोई तैयार करेंगे तो सेम प्रोसेस से दोनों लोइयों को हम यहाँ पे रेडी कर लेंगे। तो अब हम चलते हैं बेलने के प्रोसेस में। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले चौकी में तेल लगाएंगे। इससे क्या होगा कि जब हम रोटी बेलेंगे ना तो चिपकेगी नहीं। तो अब यहाँ पे हमने ले लिया है लोई को, रोटी बेलना स्टार्ट करेंगे। तो बस थोड़ा-थोड़ा हाथों से इस तरह लोई को घुमाते जाएंगे और रोटी को बेल के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे जो रोटी बेलना है ना, हमें यहाँ पे मीडियम थिक बेलना है, ना तो बहुत पतली ना तो बहुत मोटी। ये देखिए इस तरह। तो अब यहाँ पे हम कट करेंगे नाश्ते को। तो सबसे पहले चक्कू में तेल लगाएंगे ताकि जब हम नाश्ता कट करें तो बिल्कुल नाश्ता चिपके ना चक्कू में। तो यहाँ पे हम स्क्वायर शेप में नाश्ते को काट के रेडी करेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक बार बीच से नाश्ते को इस तरह काट के रेडी कर लेंगे, क्योंकि नाश्ता यहाँ पे थोड़ा सा ना हम लंबे साइज में बना रहे हैं। आप चाहे तो ट्रायंगल शेप में बना सकते हैं, स्क्वायर शेप में बना सकते हैं, जो भी शेप आपको पसंद हो। तो सेम प्रोसेस से सभी नाश्ते को हम बना के रेडी करेंगे। तो अब हम चलते हैं तलने के प्रोसेस में। तो गैस में तेल हमने पहले ही रख दिया था, तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो अब यहाँ पे मैंने घोल को लिया है। घोल में यहाँ पे अब हम डिप करेंगे नाश्ते को। तो यहाँ पे हमने लिया है एक पीस और फॉक चम्मच लिया है। अच्छे से इस तरह आपको डिप करना है। आप कोई सा भी चम्मच ले सकते हैं। तो दो से तीन पीस यहाँ पे हमने डिप कर दिया है। अब यहाँ पे कढ़ाई में ऐड करेंगे। तो जितना स्पेस हो कढ़ाई में आप उतने नाश्ते ऐड कर सकते हैं। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे क्योंकि आटा पहले से ही पका हुआ है, इसलिए हाई फ्लेम में क्रिस्पी होने तक नाश्ते को हम तल लेंगे। अलट पलट के गोल्डन कलर का बढ़िया सा प्यारा कलर आ जाए तब तक आप नाश्ते को तल लीजिए। फ्रेंड्स, अगर मेरे वीडियो आपको ज़रा भी अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, मुझे सपोर्ट कीजिएगा। तो ये लीजिए नाश्ता तल के रेडी है। तो सेम प्रोसेस से सभी नाश्ते को तल के रेडी करेंगे। तो इस नाश्ते को आप इंजॉय कर सकते हैं सुबह के ब्रेकफास्ट में, शाम की छोटी मोटी भूख में, बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो इस नाश्ते को आप चाहें तो ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने सर्व किया है टमाटो केचप के साथ। तो आप इंजॉय कीजिए, बनाइए फैमिली के साथ, ट्राई कीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.